किसी फ्रूट या वेजिटेबल को अगर एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, दस दिन नहीं, एक महीने तक रूम टेम्परेचर पे छोड़ दिया जाए तो क्या होगा? हम्म, ये सड़ जाएगा और इसमें से बदबू आने लगेगी। तो बेसिकली होता है इनके अंदर chemical reactions which spoil them. Hello everyone, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूं class 10th science chemical reactions and equations का One Shot वीडियो। हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, सब कुछ absolutely for free at learnohub dot com. So तैयार है सभी लोग? Let's get started. क्या बहुत जरूरी है Chemical Reactions के बारे में पढ़ना? बिल्कुल जरूरी है। हम बीमार पड़ते हैं और हम दवाई लेते हैं और दवाई मैजिक की तरह काम करता है। कोई मैजिक नहीं होता, एक्चुअली ये दवाई हमारी बॉडी के अंदर जाके Chemical Reactions करते हैं। आ, हम खाना खाते हैं, हम सांस लेते हैं जिसके थ्रू हम ऑक्सीजन लेते हैं और इससे हमें एनर्जी मिलती है। होता क्या है बेसिकली हमारे बॉडी के अंदर होता है oxidation of food which is again a chemical reaction. Green plants अपना खाना खुद से बनाते हैं जिसे हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस है क्या? एक Chemical Reaction. कभी नोटिस किया है कि लोहे के सामान को अगर पानी हवा में बहुत दिनों तक बाहर छोड़ दो तो क्या होता है, उसके ऊपर एक रेडिश ब्राउन कलर की परत आ जाती है, एक लेयर आ जाती है जिसे हम कहते हैं रस्टिंग। ये रस्टिंग भी क्या है? है एक्चुअली Chemical Reaction. चाहे डाइजेशन ऑफ फूड हो या फिर बर्निंग ऑफ फ्यूल हो, वो भी सारे हैं Chemical Reaction. तो यार अपने आसपास इतने सारे Chemical Reaction है, इंपॉर्टेंट तो है, तो चलो पढ़ते हैं। तो लेसन का नाम है Chemical Reactions and Equations. तो दिमाग में ये सवाल आ ही जाता है कि Chemical Reactions और Chemical Equations सेम चीजें हैं। अगर सेम चीजें हैं तो दो अलग नाम क्यों हैं? ऑफ कोर्स एग्जैक्टली सेम तो नहीं है, कुछ अलग ही चीजें हैं, बट क्या फर्क है इनमें वो धीरे धीरे पता चलेगा। तो सबसे पहले कहानी शुरुआत करेंगे Chemical Reaction से। क्या होता है Chemical Reaction? मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं अभी, जैसे कि डाइजेशन ऑफ फूड ले लो, जैसे कि बर्निंग ऑफ फ्यूल ले लो, या फिर जैसे कि रस्टिंग ऑफ आयरन ले लो। ये सारे जो है Chemical Reactions है जिसके अंदर Chemical Reaction हो रहा है। अगर ऊपर ऊपर से देखो तो इन सब में क्या हो रहा है, एक कॉमन चीज सब में हो रही है कि जो इनिशियल सब्सटेंस था उसका नेचर और आइडेंटिटी चेंज हो रहा है। जैसे मान लो जो आयरन का सामान था उसके ऊपर एक रेडिश ब्राउन कलर की लेयर आ जा रही है, राइट? तो इसका मतलब जैसा वो था पहले अब वो वैसा नहीं है, उसमें चेंज आ गया और इस तरह के चेंज को हम क्या बोलते हैं? केमिकल चेंज। तो बच्चों हम ऐसा कह सकते हैं कि whenever a chemical change takes place हम कहते हैं कि a chemical reaction has taken place. अब केमिकल चेंज के दौरान एग्जैक्टली क्या चेंज होता है? अब देखो केमिकल चेंज के दौरान इनमें से कुछ भी चेंज हो सकता है, जैसे कि चेंज ऑफ स्टेट हो सकता है। For example let us suppose कि हमने अमोनिया लिया, ठीक है, अमोनिया गैस लिया, ठीक है, उसको रिएक्ट करवाया हाइड्रोजन क्लोराइड गैस के साथ, तो क्या मिला? सॉलिड अमोनियम क्लोराइड। तो यहाँ पे क्या हुआ, अमोनिया जो पहले गैस के फॉर्म में था अब रिएक्शन के बाद किस फॉर्म में आ गया? सॉलिड अमोनियम क्लोराइड के फॉर्म में आ गया। यानी कि अमोनिया का चेंज इन स्टेट हो गया, पहले गैशियस फॉर्म में था अब सॉलिड फॉर्म में आ गया, ठीक है। इसके अलावा चेंज इन कलर हो सकता है। जैसे बात करो आयरन की, जब आयरन में रस्टिंग हो जाती है तो पहले आयरन का कलर कैसा था? कुछ steel grey sort of colour था। रस्टिंग के बाद कैसा कलर हो गया? रेडिश ब्राउन कलर हो गया। तो यानी कि इस केमिकल चेंज के दौरान क्या हुआ? कलर में चेंज आया। इवोल्यूशन ऑफ अ गैस हो सकता है, मतलब केमिकल चेंज के दौरान कुछ गैसेस का इवोल्यूशन हो सकता है, मतलब कुछ गैसेस रिलीज हो सकते हैं। For example burning of a fuel, तो जब फ्यूल बर्न होता है, जैसे मान लो जब कोई गाड़ी चलती है तो देखा होगा ना फ्यूल बर्न होता है तो गैस निकलती है, एमिशन गैसेस, जिसमें carbon dioxide, carbon monoxide etcetera etcetera gases निकलती हैं, राइट। तो इसके अंदर भी क्या हो रहा है? केमिकल चेंज हो रहा है, जिसके दौरान गैस इवॉल्व हो रहा है। इसके अलावा हो सकता है चेंज टेम्परेचर में, चेंज इन टेम्परेचर। जैसे let's take the example of let's say cooking an egg. जो एग है, जब वो कच्चा एग होता है तो उसके अंदर का जो मटेरियल होता है वो लिक्विड होता है, राइट। लेकिन उसी को जब आप बॉयल कर देते हो तो क्या होता है, एक तो अंदर का मटेरियल सॉलिड हो जाता है, जो कि अभी हमने डिस्कस किया था, चेंज ऑफ स्टेट हो रहा है। इसके अलावा क्या हो रहा है, उसका टेम्परेचर क्या हो रहा है, बढ़ जा रहा है। तो इसका मतलब during that chemical change temperature में भी चेंज आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी केमिकल चेंज के दौरान ज़रूरी नहीं है ये सारे चेंजेस हो, बट इनमें से कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं, चाहे चेंज ऑफ स्टेट हो, चाहे चेंज ऑफ कलर हो, चाहे इवोल्यूशन ऑफ अ गैस हो, या फिर चाहे चेंज इन टेम्परेचर हो। Chemical Reactions के देखते हैं चलो कुछ एग्जाम्पल्स। जैसे मान लो मैग्नीशियम जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो हमें मिलता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, ये एक Chemical Reaction है। अमोनिया जब रिएक्ट करता है हाइड्रोजन क्लोराइड गैस के साथ तो हमें मिलता है सॉलिड अमोनियम क्लोराइड, ये भी एक Chemical Reaction है। अब Chemical Reaction में ना दो बड़े ही इंपॉर्टेंट पार्टिसिपेंट्स होते हैं, ठीक है। जैसे किसी भी मूवी में एक हीरो होता है, एक हीरोइन होती है, राइट। हालांकि जरूरी नहीं है कि सारे मूवी में हीरो या हीरोइन हो, but at least lead characters होते हैं। तो उसी तरह से जब हम एक Chemical Reaction की बात कर रहे हैं तो वो सारे सब्सटेंसेस जो उस केमिकल चेंज को अंडरगो कर रहे हैं, यानी कि जिनमें वो चेंज हो रहा है, उन्हें हम कहते हैं रिएक्टेंट्स।
ठीक है, तो जैसे कि ये जो दो रिएक्शन का मैंने अभी अभी एग्जाम्पल लिया, इसमें रिएक्टेंट्स कौन कौन से हैं? मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, ये रिएक्टेंट है क्योंकि ये अंडरगो कर रहे हैं चेंज को। उसी तरह दूसरे वाले एग्जाम्पल में एमोनिया और HCl, ये रिएक्टेंट्स हैं। ठीक है, ओके। दूसरा होता है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट का तो मतलब ही क्या होता है? जो हमें मिलता है, मतलब इस रिएक्शन के दौरान जो नए सब्सटेंसेस बनते हैं उन्हें हम कहते हैं प्रोडक्ट्स। ठीक है, बताने की जरूरत नहीं है कि पहले केस में मैग्नीशियम ऑक्साइड हमारा प्रोडक्ट है और दूसरे केस में अमोनियम क्लोराइड हमारा प्रोडक्ट है। तो Chemical Reaction क्या होते हैं इसका तो एक अच्छा खासा आइडिया लग गया। अब बात करेंगे हम Chemical Equation की। ठीक है, अब देखो Chemical Reaction में क्या हो रहा था। अगर मैं किसी भी Chemical Reaction का एग्जांपल लूं, लेट्स से मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके बना रहा है मैग्नीशियम ऑक्साइड। ये बात बताने के लिए मुझे ये लिखना पड़ेगा, इतना लिखना पड़ेगा कि मैग्नीशियम ऑक्सीजन मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो बहुत सारा टाइम लगेगा। Time is very precious. तो यार कुछ ईजियर वे निकालते हैं। ठीक है, तो यही ईजियर वे आया हमारा Chemical Equation. तो Chemical Equation में हम इसी चीज को लिखते हैं कैसे? विथ शॉर्टर नेम्स, छोटे नाम लिखते हैं। मतलब मैग्नीशियम के बदले में हम लिख देंगे Mg, ऑक्सीजन के बदले में हम लिख देंगे O2, मैग्नीशियम ऑक्साइड के बदले में हम लिख देंगे MgO। तो क्या हो गया? शॉर्टर नेम्स हो गया, इजियर टू राइट है, इतना लंबा चौड़ा लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ तो हमने तब भी कंपैरेटिवली एक सिंपल Chemical Reaction लिया है। कभी-कभी बहुत बड़े Chemical Reactions होते हैं जिसमें बहुत सारे रिएक्टेंट्स और बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, है ना। तो ये हो गया क्या? Easier to write. तीसरा most important, easier to balance such reaction. ठीक है, Chemical Reaction को अगर मुझे बैलेंस करना हो, बैलेंसिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. थोड़ी देर बाद हम सीखेंगे कि बैलेंसिंग एन Equation क्या होता है, बट बैलेंसिंग जो है बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि दोनों साइड का पल्ला बराबर होना चाहिए, है ना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो अब दोनों तरफ के पल्ले को बैलेंस करने के लिए अगर हम इसे इस Equation के फॉर्म में लिखेंगे तो वो हमारे लिए ज़्यादा इजी होता है। तो कुल मिला के Chemical Equation हम क्यों लिखते हैं? क्योंकि this has shorter names, easier to write, easier to balance. तो चलो फटाफट से सीख लेते हैं कि कैसे हम Chemical Equation लिखते हैं। एक सिंपल एग्जाम्पल तो हमने ऑलरेडी देख लिया कि magnesium plus oxygen gives magnesium oxide. इसको हम ऐसे लिखते हैं, सब कुछ हम सिंबलिक फॉर्म में लिखते हैं। अब देखो ऑक्सीजन को ओ क्यों नहीं लिखा? क्योंकि मैग्नीशियम ऑक्सीजन गैस के साथ रिएक्ट करता है and oxygen is a diatomic gas, तो इसीलिए O2 लिखा हमने और बना क्या? Magnesium oxide which is MgO। ठीक है, क्लियर है? ओके। अब यहाँ पे एक और खास बात ये होती है कि जब भी हम Chemical Equation लिखते हैं तो वहाँ पर एक और चीज़ हमें हम मेंशन करते हैं कि जितने भी रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स हैं उनका स्टेट क्या है। वो सॉलिड स्टेट में है, वो लिक्विड स्टेट में है, वो गैशियस स्टेट में है या फिर वो एक्वस स्टेट में है। ठीक है, तो सॉलिड लिक्विड गैस के लिए हम S, L और G का यूज़ करते हैं। स्मॉल लेटर में यू लिखते हैं हम S, L, G और फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर डाल देते हैं।
एक्वस के लिए हम यूज करते हैं ए क्यू और उसे फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर डाल देते हैं। एक्वस स्टेट है बोलने का मतलब है कि वो पर्टिकुलर चीज़ जो है वो वाटर में डिसॉल्व्ड है। एक्वा मतलब वाटर, तो एक्वा वाटर में डिसॉल्व्ड फॉर्म में है वो, ठीक है, इसका ये मतलब होता है। ओके, एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Let us suppose हमें एक Chemical Reaction पता है जो कहता है कि कार्बन मोनोऑक्साइड जब हाइड्रोजन गैस के साथ रिएक्ट करता है तो ये बनाता है मिथाइल अल्कोहल, ठीक है। तो इसको हम Chemical Equation इसका कैसे लिखेंगे, चलो देखें। कार्बन मोनोऑक्साइड CO जो कि गैसियस फॉर्म में है, इसीलिए इसके बगल में देखो हमने G लिख दिया है। ये रिएक्ट करेगा H2 hydrogen gas के साथ जो कि अगेन गैसियस फॉर्म में है, और ये बनाएगा क्या, methyl alcohol that is CH3OH जो कि लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस करो कि जो Equation का जो एरो है उसके ऊपर लिखा हुआ है 340 एटमॉस्फेयर्स, मतलब ये पर्टिकुलर रिएक्शन टेक प्लेस करेगा at a pressure of 340 atmosphere. तो let us suppose अगर कोई भी एक ऐसा Equation है, कोई भी ऐसा रिएक्शन है जो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर या प्रेशर या in presence of a particular catalyst वो रिएक्शन होगा, तो इस एरो के ऊपर हम वो चीज़ें भी लिख सकते हैं, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, फोटोसिंथेसिस जो कि एक Chemical Reaction है, मैंने पहले ही बताया था। फोटोसिंथेसिस क्या होता है, वो प्रोसेस होता है जिसके हेल्प से ग्रीन प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं। वो अपना खाना किसके फॉर्म में बनाते हैं, ग्लूकोज के फॉर्म में, एब्सोल्युटली करेक्ट। किसके हेल्प से बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। ये जो हम पेड़ में पानी देते हैं वहां से इन्हें वाटर मिल जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड हमें तो बहुत पहले से पता है कि जैसे हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं, वैसे ही प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है। तो इसका अगर हम Chemical Equation लिखें तो ये कैसा होगा, CO2 plus H2O gives C6H12O6 plus O2, ठीक है। तो देखो प्रोडक्ट क्या है, ग्लूकोज जो कि इसका फूड है प्लांट का, और साथ में O2, मैंने बताया प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन देते हैं, तो इसीलिए ऑक्सीजन यहाँ पे प्रोडक्ट है, ठीक है, क्लियर है। अब देखो यहाँ पर भी हमने जो इनके जो स्टेट हैं वो सारे हमने मेंशन कर दिए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जो ग्लूकोज बन रहा है वो एक्वस फॉर्म में बन रहा है, मतलब वो वाटर में डिसॉल्व्ड फॉर्म में बन रहा है, राइट। जो वाटर है वो लिक्विड फॉर्म में है, राइट। सो सिमिलरली हमने सब चीज़ का स्टेट मेंशन कर दिया। इसके अलावा एक और चीज़ नोटिस करो, जहाँ पे एरो है वहाँ पे हमने क्या लिखा है, क्लोरोफिल सनलाइट, मतलब ये जो रिएक्शन है इस रिएक्शन को होने के लिए सनलाइट का प्रेजेंस बहुत ज़रूरी है, क्लोरोफिल का होना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो वही मैंने बताया था कि अगर कुछ भी स्पेशल कंडीशंस है उस रिएक्शन को होने के लिए तो Equation को लिखते दौरान हम एरो के ऊपर वो जो भी स्पेसिफिक टेम्परेचर हो, प्रेशर हो या कुछ भी कोई presence of some other substance हो, तो वो सारी चीज़ें हम वहाँ पर मेंशन कर देते हैं। तो I think with these two examples आपको क्लियर हो गया होगा कि हम Chemical Equation कैसे लिखते हैं, और इसी के साथ ये भी क्लियर हो गया होगा कि Chemical Reaction और Chemical Equation में क्या फर्क है। प्यारे बच्चों, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जैसे ही हम Chemical Equation की बात करेंगे ना, तो balancing a chemical equation becomes a super duper important concept and a super duper important topic. But सवाल ये उठता है कि हम किसी Equation को बैलेंस क्यों करते हैं? ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ठीक है। देखो हमें क्या पता है, काफ़ी पहले से हमें ये बात पता है कि मास जो है can neither be created nor destroyed, right. मतलब जो मास है ना, भले ही यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र हो सकता है during various processes, but total mass constant ही रहता है। वो ना तो हम ख़त्म कर सकते हैं, ना ही इसे क्रिएट कर सकते हैं। विच मीन्स जब हम एक Chemical Reaction की बात कर रहे हैं तो किसी भी Chemical Reaction से पहले और रिएक्शन के बाद एक पर्टिकुलर एलिमेंट के जो नंबर ऑफ एटम्स थे वो बराबर होने चाहिए। बात समझ में आई? नहीं आई? एग्जाम्पल लेते हैं। Let us talk about this reaction. Magnesium oxygen के साथ मिलके मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया, ठीक है। जो मर्जी है मैग्नीशियम का बनाने दो, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाने दो, कुछ और बनाना है तो किसी और के साथ रिएक्ट करके मैग्नीशियम सल्फेट बनाने दो, जो मर्जी है उसको बनाने दो। लेकिन ये जो यूनिवर्सल ट्रुथ है वो ट्रुथ ही रहेगा कि भाई मैग्नीशियम के जितने नंबर ऑफ एटम्स रिएक्शन से पहले थे और मैग्नीशियम के जितने नंबर ऑफ एटम्स रिएक्शन के बाद हैं वो बराबर होने चाहिए। भले मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ मिल जाए, मैग्नीशियम सल्फेट के साथ मिल जाए, मैग्नीशियम क्लोराइड के साथ मिल जाए, उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम एक Chemical Equation को देखें तो उस पर्टिकुलर Equation में किसी भी एलिमेंट के लेफ्ट हैंड साइड में जितने नंबर ऑफ एटम्स हैं, राइट हैंड साइड में भी उतने ही नंबर ऑफ एटम्स होने चाहिए, है कि नहीं? तो इसका मतलब अगर मैं इसी Equation की बात करूं तो मैग्नीशियम के नंबर ऑफ एटम्स दोनों तरफ बराबर होने चाहिए, ऑक्सीजन के नंबर ऑफ एटम्स दोनों तरफ बराबर होने चाहिए, है ना। तो भाई इस एग्जाम्पल को देख लो ध्यान से। यहाँ पर अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो मैग्नीशियम का एक एटम है, अगर हम राइट हैंड साइड में देखें तो मैग्नीशियम का एक एटम है। हम्म, मैग्नीशियम तो बैलेंस्ड है, बहुत बढ़िया। ऑक्सीजन की बात करो, ऑक्सीजन का अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो दो एटम्स है, O2 है, राइट। लेकिन अगर हम राइट हैंड साइड में देखें, यार यहाँ तो एक ही एटम है, सिर्फ O है, तो यानी कि ऑक्सीजन तो बैलेंस नहीं है, है ना। तो हमें ऑक्सीजन को बैलेंस करना होगा, तो हम बोलेंगे कि यार कैसे बैलेंस करें, यहाँ पे एक टू लगा देते हैं, राइट। अब ऑक्सीजन देखो दोनों तरफ बैलेंस हो गया, क्योंकि अब दोनों तरफ ऑक्सीजन के दो एटम्स हैं। लेकिन यार इससे लफड़ा हो गया कि हमारा मैग्नीशियम अनबैलेंस हो गया, है कि नहीं। अब क्या हो गया, इधर क्या हो गया, टू एम जी ओ आ गया, तो दो मैग्नीशियम के एटम्स आ गए on the right hand side, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में तो अभी भी एक है, इसको कैसे बैलेंस करें, तो लेफ्ट हैंड साइड में भी टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, कर दिया। तो अब मेरा बैलेंस्ड Chemical Equation क्या हो गया, two M G plus O two gives two M G O.
अब इस Equation को ध्यान से देखो, दोनों तरफ मैग्नीशियम बैलेंस्ड, दोनों तरफ ऑक्सीजन बैलेंस्ड, तो यानी कि ये हमारा एक बैलेंस्ड Chemical Equation है। तो जब कभी भी हम कोई Chemical Equation लिखते हैं तो ideally we should always write a balanced Chemical Equation, क्योंकि एंड ऑफ द डे सारे Chemical Equation बैलेंस्ड ही होते हैं, क्योंकि अनबैलेंस्ड Chemical Equation का होना रियलिटी में पॉसिबल नहीं है। लॉजिक समझ में आ गया ना, क्योंकि मास हमेशा सेम ही रहेगा, तो रिएक्शन से पहले और रिएक्शन के बाद हर एलिमेंट के नंबर ऑफ एटम्स सेम ही रहेंगे। चलो एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Zn plus H two S O four gives Zn S O four plus H two. Zinc react कर रहा है सल्फ्यूरिक एसिड के साथ और बना रहा है जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन। ठीक है, अब यहाँ पर एक एक एलिमेंट करके चेक करेंगे कि क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है या नहीं। अगर जिंक की बात करें तो जिंक दोनों तरफ बैलेंस्ड। अगर बात करें हाइड्रोजन की, इधर H2 है लेफ्ट हैंड साइड में, और अगर राइट हैंड साइड की बात करें तो वहां भी H2 है, तो हाइड्रोजन भी बैलेंस्ड। अगर सल्फेट की बात करें तो लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है, SO4, अगर राइट हैंड साइड की बात करें तो यहाँ भी SO4, तो यानी कि सल्फेट भी बैलेंस्ड। तो wow, that's a great news कि ये जो Chemical Equation है ये ऑलरेडी बैलेंस्ड है, तो इसे बैलेंस करने के लिए हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो चलो बच्चों कुछ प्रैक्टिस किया जाए, बिना प्रैक्टिस के कहाँ से क्रिस्टल क्लियर होगा कॉन्सेप्ट, है ना। तो देखो यहाँ पे कुछ Equations दिए हुए हैं, हमें सिर्फ इतना बताना है कि क्या ये Equation बैलेंस है या नहीं है। ठीक है, सबसे पहले देखेंगे हम अपना पहला Equation, Fe plus H two O gives Fe three O four plus H two. ठीक है, मैंने क्या बोला था, बैलेंस्ड है या नहीं है ये बताने के लिए देखना पड़ेगा कि हर एलिमेंट के number of atoms on the left hand side and right hand side बराबर होने चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले उठा लो आयरन। आयरन का यहाँ पर एक एटम है, इस तरफ आयरन Fe3 है, यानी कि तीन एटम्स है, तो क्या आयरन बैलेंस्ड है यहाँ पे? नहीं है। अगर बात करें H2 की, H2 इधर H2 है, इधर भी H2 है, तो चलो हाइड्रोजन तो बैलेंस्ड है। ऑक्सीजन की बात करें तो इधर ऑक्सीजन वन एटम है, इधर ऑक्सीजन फोर एटम्स है, तो ओवरऑल क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है? ये Equation बैलेंस्ड नहीं है। So this is not balanced. देखते हैं दूसरा, CO plus H2 gives CH3OH। ठीक है, यहाँ पर कार्बन की अगर बात करें, कार्बन इधर एक है, इधर भी एक है, तो कार्बन तो चलो बैलेंस्ड लग रहा है। हाइड्रोजन की बात करें, इधर दो है और इधर कितने हैं, तीन एटम प्लस वन एटम, चार एटम है, यानी कि हाइड्रोजन बैलेंस्ड नहीं है। ऑक्सीजन की बात करें, ऑक्सीजन इधर एक है, इधर भी एक है। अब यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन तो बैलेंस्ड है, बट हाइड्रोजन बैलेंस्ड नहीं है, इसका मतलब ओवरऑल Equation क्या है, नॉट बैलेंस्ड।
देख लेते हैं हम लोग तीसरा equation, six C O two plus six H two O give C six H twelve O six plus O two. बता सकते हो ये कौन से प्रोसेस का रिएक्शन है? फोटोसिंथेसिस, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो यहाँ पे देख लो, अगर हम देखें कि यार कार्बन कितने हैं, है ना, तो यहाँ पे आपको कितना दिख रहा है कार्बन? एक दिख रहा है, नहीं छः कार्बन है, तो यहाँ पर कार्बन है six, carbon left hand side में और नहीं है, ओके। अब राइट हैंड साइड की बात करें, यहाँ पर भी देखो कार्बन कितने हैं, सिक्स, तो कार्बन तो बैलेंस्ड है। अब बात करते हैं लेट्स से हाइड्रोजन की, तो हाइड्रोजन देखो यहाँ पर कितने हैं, एच टू है और सिक्स एच टू है, यानी कि टोटल ट्वेल्व हाइड्रोजन है इधर। इस साइड की बात करें तो यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर भी देखो ट्वेल्व हाइड्रोजन है, तो भाई हाइड्रोजन भी बैलेंस्ड है। बाकी रहा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन देखते हैं, यहाँ पे देखो ऑक्सीजन है ओ टू, बट ये सिक्स भी तो है, राइट, सिक्स सी ओ टू है, तो मतलब ऑक्सीजन यहाँ पे हो गया six into two twelve, plus oxygen यहाँ पर भी है सिक्स एच टू ओ में, यहाँ पर सिक्स है, तो ये ट्वेल्व प्लस सिक्स मिला के टोटल अट्ठारह ऑक्सीजन के एटम्स हैं on the left hand side. और वही राइट हैंड साइड पे देखो इधर सिक्स ओ टू है, यानी कि इधर ट्वेल्व ऑक्सीजन है, इधर ओ सिक्स है, यानी कि सिक्स ऑक्सीजन, तो सिक्स प्लस ट्वेल्व इधर भी कितने हैं, अट्ठारह ऑक्सीजन है। तो इसका मतलब इस Equation में तो भाई हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन सारे के सारे बैलेंस्ड हैं। So this is a balanced chemical equation. तो अब ये तो समझ में आ गया कि एक गिवन Equation बैलेंस्ड है या नहीं है, ये आप कैसे पता करोगे। तो चलो अब आ पहुंचे हैं हम सबसे क्रिटिकल, सबसे important part of this chapter में, which is balancing the chemical equation, कि भाई एक गिवन Equation को हम बैलेंस करेंगे कैसे। इसके लिए हमारे कुछ स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने होंगे। पहला स्टेप, कोई भी गिवन Equation में अगर तुम्हें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट साइड में कोई पॉलीएटॉमिक दिख रहा है तो सबसे पहले पॉलीएटॉमिक्स को बैलेंस करो। पॉलीएटॉमिक बोले तो पॉली मतलब मेनी, जिसमें मेनी एटम्स हो। फॉर एग्जाम्पल एच टू ओ एक पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है क्योंकि उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों के एटम्स हैं। एन एच थ्री पॉलीएटॉमिक है जिसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दोनों के एटम्स हैं, तो मतलब जिसमें एक से अधिक तरह के एटम्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं पॉलीएटॉमिक। तो अगर तुम्हें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों साइड में पॉलीएटॉमिक्स दिख रहे हैं तो सबसे पहले उन पॉलीएटॉमिक्स को बैलेंस करो। Step number two, balance the metals. उसके बाद किसे बैलेंस करो? मेटल्स को। Step number three, balance the non metals. उसके बाद नॉन मेटल्स को बैलेंस करो और नॉन मेटल्स में भी सबसे एंड में किसे बैलेंस करो? ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को। अब जब आपने सब कुछ को बैलेंस कर लिया है, step number four very very important, ये ध्यान देना है कि उस पूरे बैलेंस्ड Equation में कोई फ्रैक्शन एग्जिस्ट ना करे। जैसे बैलेंस करने के दौरान ऐसा ना हो कि भाई आपने किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमें फ्रैक्शन नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये चार स्टेप्स आपको याद रखने हैं। क्या स्टेप्स है? सबसे पहले पॉलीएटॉमिक्स अगर हैं तो रिएक्शन में।
दूसरा मेटल्स, तीसरा नॉन मेटल्स। नॉन मेटल्स में भी सबसे लास्ट में आएगा हाइड्रोजन ऑक्सीजन का नंबर, और उसके बाद ये चेक करना है कि भाई बैलेंस्ड Equation में कोई फ्रैक्शन तो नहीं है। And last but not the least, balance करने के चक्कर में ऐसा ना हो कि भाई फॉर्मूले को ही चेंज कर दिया। अगर NH3 है तो वो NH3 ही रहना चाहिए, NH3 को NH5 नहीं कर सकते हैं, right. So the formula of the reactants and the products should be same, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। Let us talk about this reaction, N2 plus H2 gives NH3। क्या ये बैलेंस्ड है? बैलेंस्ड तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि देखो लेफ्ट हैंड साइड में N2 है, नाइट्रोजन के दो एटम्स हैं, लेकिन राइट हैंड साइड में नाइट्रोजन का एक ही एटम है, तो obviously this reaction is not balanced. अब इस Equation को बैलेंस करना है, कैसे करेंगे? हमारे पास यहाँ पे दो चीजें इन्वॉल्व है, क्या क्या? नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, ठीक है। पॉलीएटॉमिक इन्वॉल्व नहीं है, क्योंकि पॉलीएटॉमिक देखो सिर्फ राइट हैंड साइड में है, लेफ्ट हैंड साइड में तो है ही नहीं। जब दोनों तरफ होगा पॉलीएटॉमिक तब पॉलीएटॉमिक है ऐसा हम कहेंगे, मतलब बेसिकली तब पॉलीएटॉमिक को बैलेंस करेंगे पहले। तो यहाँ पर मेरे पास नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है जो कि दोनों ही क्या है, नॉन मेटल्स हैं। अब इन दोनों में से किसको पहले बैलेंस करें? हमारा रूल कहता था कि नॉन मेटल्स में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हम आखिरी में बैलेंस करते हैं, तो यानी कि यहाँ पर हम सबसे पहले बैलेंस करेंगे नाइट्रोजन को, ठीक है। चलो अब लेफ्ट हैंड साइड में N2 है, राइट हैंड साइड में है NH3, तो यहाँ पे नाइट्रोजन को 2 करने के लिए हमने NH3 को 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब हमारा नाइट्रोजन हो गया बैलेंस्ड, ठीक है। अब बारी है हाइड्रोजन की। अब देखो हाइड्रोजन जो है वो लेफ्ट हैंड साइड में है H2, दो एटम्स हैं, राइट हैंड साइड में कितना हो गया 2NH3, तो हाइड्रोजन के कितने एटम्स हो गए 2 इंटू थ्री यानी कि 6, ठीक है। तो अब इधर 6 है और इधर 2 ही है, तो क्या कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में हम इसे 3 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो अब हाइड्रोजन के दोनों तरफ 6 एटम्स हो गए, राइट। तो अब नाइट्रोजन भी बैलेंस्ड है, हाइड्रोजन भी बैलेंस्ड है, और अगर देखा जाए तो कोई फ्रैक्शन भी नहीं है, करेक्ट। तो हमारा बैलेंस्ड Chemical Equation क्या हो गया, N2 plus three H two gives two N H three. तो चलो बच्चों, प्रैक्टिस जरूरी है, तो हम देखते हैं हमारा पहला एग्जाम्पल जहां पर हम देखेंगे कैसे हम Equation को बैलेंस करेंगे, ठीक है। Equation है C H four plus O two gives H two O plus C O two, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हमारे पास कोई ऐसा पॉलीएटॉमिक है जो दोनों तरफ हो? नो, ऐसा कोई पॉलीएटॉमिक हमारे पास नहीं है। इधर H2O है तो इधर CH4 है तो उधर CO2 है। So let's not worry about the polyatomics. Metals कुछ है नहीं यहाँ पर। तो यहाँ पर बेसिकली हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें हैं, हमारे पास कार्बन है, हमारे पास हाइड्रोजन है और हमारे पास ऑक्सीजन है, और ये सारे के सारे नॉन मेटल्स हैं। हमें क्या पता है, नॉन मेटल्स में हम हाइड्रोजन ऑक्सीजन को बाद में बैलेंस करते हैं, that means सबसे पहले बैलेंस करेंगे कार्बन को, ठीक है।
तो चलो करते हैं। अब देखो कार्बन इधर है वन, इधर भी है वन। अरे वाह, कार्बन तो ऑलरेडी ही बैलेंस्ड है, तो कार्बन को बैलेंस करने के लिए हमने अलग से कुछ नहीं किया। ओके, कोई बात नहीं। अब बात करते हैं लेट्स से हाइड्रोजन की। तो देखो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं, चार, इस तरफ हाइड्रोजन है दो, तो इसे बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब देखो हाइड्रोजन दोनों तरफ क्या हो गया, बैलेंस हो गया, दोनों तरफ चार चार हाइड्रोजन के एटम्स आ गए, बहुत बढ़िया। अब बचा हमारा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन देखो, ऑक्सीजन इधर है दो और इधर कितने हो गए, यहाँ पे टू लगा दिया था इसीलिए यहाँ पर ऑक्सीजन है टू और यहाँ पर भी ऑक्सीजन है टू, तो यानी कि टू प्लस टू कितने ऑक्सीजन है, टोटल फोर है, बट इधर ऑक्सीजन दो ही है, तो हमने क्या किया, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब मेरा ऑक्सीजन भी बैलेंस्ड हो गया, हो गया ना। तो इसका मतलब मेरा बैलेंस्ड Equation क्या हो गया, C H four plus two O two gives two H two O plus C O two. So this is my balanced chemical equation. तो चलो देखते हैं एग्जाम्पल टू। दिया हुआ है AgNO3 plus MgCl2 gives AgCl plus MgNO3 whole two. ठीक है, सबसे पहले देखो कौन कौन सी चीजें हैं हमारे इस पर्टिकुलर Equation में। क्या कोई पॉलीएटॉमिक है, ध्यान से देखना, बिल्कुल है। यहाँ पर क्या है, NO3 एक पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है, इसमें देखो मोर देन वन एटम है और देखो NO3 दोनों तरफ है, है ना, तो पॉलीएटॉमिक है। यहाँ पर हमारे यहाँ पे मेटल्स हैं, मेटल्स भी है, देखो ना सिल्वर है ना, यहाँ पर मेटल भी है, सो मेटल भी है हमारे पास, हमारे पास मैग्नीशियम भी है और हमारे पास क्या है, क्लोरीन है। ठीक है, तो चलो इसी ऑर्डर में इनको हम बैलेंस करते चलते हैं। सबसे पहले पॉलीएटॉमिक को इंपॉर्टेंस मिलेगा। तो देखो इधर NO3 होल टू है, यानी कि NO3 के कितने मॉलिक्यूल हैं, दो, इधर NO3 अकेला है, तो इसीलिए यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अब हमारा NO3 हो गया बैलेंस। ठीक है, अब बात करते हैं सिल्वर की। सिल्वर देखो इधर टू सिल्वर है और इधर वन सिल्वर है, तो चलो इसको बैलेंस करने के लिए इधर टू लगा देते हैं। अब सिल्वर भी हो गया हमारा बैलेंस। अगला देखते हैं मैग्नीशियम को। इधर मैग्नीशियम एक है, इधर भी मैग्नीशियम एक है, तो भाई मैग्नीशियम फिलहाल तो बैलेंस्ड ही दिख रहा है। अब बात करते हैं Cl की, तो इधर देखो Cl2 है, इधर भी टू Cl है, तो Cl भी हमारा बैलेंस्ड है। तो यानी कि ये जो Equation है ये हो चुका है बैलेंस्ड। आप पहुंचे हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री। Equation दिया हुआ है H two S O four plus K O H gives K two S O four plus H two O. ठीक है, सबसे पहले नोट डाउन कर लेते हैं कौन कौन सी चीजें हैं। कोई पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है, ध्यान से देखना, बिल्कुल है, SO4 है ना, दोनों तरफ प्रेजेंट भी है, तो यहाँ पहले लिख लेते हैं SO4 है हमारे पास। कोई मेटल है यहाँ पर, यहाँ पर देखने को मिल रहा है पोटेशियम, इसके अलावा है यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ठीक है। सल्फर या ऑक्सीजन फिर से नहीं काउंट करेंगे क्योंकि वो तो सल्फेट ग्रुप में ही आ गया पॉलीएटॉमिक में। अब इसे इस सीक्वेंस में हम बैलेंस करते चलेंगे, ठीक है। सबसे पहले SO4 की बात करते हैं, तो इधर SO4 एक है, इधर भी SO4 एक है, तो फिलहाल ये बैलेंस्ड दिख रहा है। उसके बाद बात करते हैं पोटेशियम की। इधर पोटेशियम है टू, इधर है वन, तो इधर टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बैलेंस हो गया। अब अब बात करते हैं हाइड्रोजन की। इधर देखें तो हाइड्रोजन यहाँ पे है दो, ठीक है, और यहाँ पे हाइड्रोजन है कितना, टू से मल्टीप्लाई किया हुआ है तो दो। So total left hand side में चार हाइड्रोजन है, ठीक है। राइट हैंड साइड की बात करते हैं, यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, दो। तो अगर इन्हें बैलेंस करना हो, इधर चार है इधर दो है, तो इधर हम दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो अब हाइड्रोजन हमारा बैलेंस हो गया। बचा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन देखते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो ये SO4 वाला ऑक्सीजन काउंट नहीं करेंगे क्योंकि सल्फेट तो हमने ऑलरेडी पहले काउंट कर लिया है, राइट। तो उसके अलावा और कितना ऑक्सीजन है, ये वाला, यहाँ टू से मल्टीप्लाई किया हुआ है तो ऑक्सीजन इधर दो है। अब इस तरफ देखते हैं, इधर भी देखो इस ऑक्सीजन को काउंट करेंगे तो यहाँ भी दो से मल्टीप्लाई किया हुआ है तो ऑक्सीजन दो है, यानी कि ऑक्सीजन भी बैलेंस्ड है। तो हमारा बैलेंस्ड इक्वेशन कैसा हो जाएगा, H two S O four plus two K O H gives K two S O four plus two H two O. So this is our balanced equation. तो चलो देखें example number four, write balanced equation for. तो यहाँ पर हमारे पास एक रिएक्शन दिया हुआ है, इसका हमें इक्वेशन लिखना है और वो भी बैलेंस्ड इक्वेशन, ठीक है। क्या है, बैरियम क्लोराइड, तो लिखते चलते हैं। बैरियम क्लोराइड बोले तो B A C L two plus aluminium sulphate that is A L two S O four whole three. अब ये फॉर्मूले तो आपको पता ही होंगे कि भाई A L two S O four whole three क्यों है, वैलेंसी वाला कॉन्सेप्ट जो हमने जूनियर क्लासेस में ऑलरेडी पढ़ रखा है, ठीक है। दिस गिव्स बैरियम सल्फेट यानी कि B A S O four plus aluminium chloride that is A L C L three, ठीक है। तो ये तो हमने इक्वेशन लिख लिया, अब इसे बैलेंस करना है। बैलेंस करने के लिए पहले तो क्या देखना पड़ेगा, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। कुछ पॉलीएटॉमिक है, बिल्कुल है, जैसे कि सल्फेट।
तो लिख लेते हैं यहाँ पर, एक तो सल्फेट है यहाँ पर, इसके अलावा हमारे पास देखो यहाँ पे मेटल्स क्या क्या हैं। तो लेटर से हमने एल्यूमिनियम को लिख लिया, फिर हमने बेरियम को लिख लिया है, फिर हमने क्लोरीन को लिख लिया, जो भी चीज़ें हमारे पास हैं। और अब इनको एक एक करके बैलेंस करते चलेंगे, ठीक है। सबसे पहले SO4, इधर है SO4 whole three, इधर सिर्फ SO4। Balance करने के लिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो SO4 balance हो गया, ठीक है। इसके बाद एल्यूमिनियम, इधर Al2 और उधर Al, balance करने के लिए यहाँ टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एल्यूमिनियम भी बैलेंस हो गया। बी ए बेरियम, इधर बी ए है और इधर थ्री बी ए है, राइट। तो बैलेंस करने के लिए इधर थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, अब बेरियम बैलेंस हो गया। अब बात करेंगे क्लोरीन की। यहाँ पे देखो क्लोरीन कितने हैं, थ्री सी एल टू, यानी कि क्लोरीन यहाँ पर है सिक्स। इस तरफ क्लोरीन कितने हैं, यहाँ पर टू सी एल थ्री, तो यहाँ पर भी क्लोरीन है सिक्स, तो यानी कि क्लोरीन हमारा बैलेंस्ड है। तो ये जो Equation अब लिखा हुआ है that is a balanced equation. अब Chemical Reaction की इतनी कहानी पढ़ रहे हैं तो ये जानना भी ज़रूरी है कि Chemical Reactions कितने तरह के होते हैं। वैसे तो बहुत तरह के Chemical Reactions होते हैं, बट फिलहाल हम डिस्कस करेंगे five major types of chemical reactions. शुरुआत करेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन से, उसके बाद बात करेंगे decomposition reaction, displacement reaction, double displacement reaction and combustion reaction. सबसे पहले डिस्कस करेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन। देखो नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे क्या होंगे, दो स्पीशीज कंबाइन करके एक नया स्पीशीज बनाएंगे। तो let us suppose एक बंदा है ए, दूसरा बंदा है बी, ए और बी मिलकर के बनाएंगे ए बी, ठीक है। तो मतलब it's like ए और बी दोनों आपस में दोस्त है, तो दोनों साथ में मिलकर के ना बहुत ही जोरदार मस्ती करते हैं, जोरदार काम करते हैं, जोरदार पढ़ाई करते हैं, राइट। सो इसे कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। इसे Synthesis रिएक्शन भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों चीज़ें मिल करके एक नई चीज़ को सिंथेसाइज कर रहे हैं, है ना। तो चलो कुछ एग्जाम्पल्स देखें। तो अगर एग्जाम्पल्स की बात करें तो ढेर सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पर ऑलरेडी दिख रहे होंगे आपको, है ना। तो इनमें से कोई सा भी एग्जाम्पल उठा लो, हम लोग Equation की तरफ फोकस करते हैं, ठीक है। आप देखो क्या हो रहा है सभी जगह। यहाँ पर देखो कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर दोनों मिल करके बना रहे हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, है ना। देखो दोनों साथ में मिल करके सिंथेसाइज कर रहे हैं, तो Synthesis रिएक्शन। यहाँ पे देखो H2 और O2, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन साथ में मिल करके बना रहे हैं H2O। यहाँ पे देखो Na और Cl2, सोडियम और क्लोरीन साथ में मिल करके बना रहे हैं NaCl। यहाँ देखो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन साथ में बना रहे हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड और ऑक्सीजन साथ में बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन बना रहे हैं सल्फर ट्राइऑक्साइड। तो सारे एग्जाम्पल्स पे इन्हीं के ही रिएक्शंस लिखे हुए हैं यहाँ पर।
तो इन सब में हमें क्या देखने को मिल रहा है कि दो चीजें मिल करके एक चीज बना रही है, ठीक है। तो ये सारे हैं कॉम्बिनेशन या फिर Synthesis Reactions. अगला नंबर है Decomposition Reaction का। डिकम्पोजिशन मतलब कोई एक चीज डिकम्पोज हो जा रही है दो या दो से अधिक चीजों में, मतलब एक सिंगल कंपाउंड डिकम्पोज होके बना रही है दो या दो से अधिक स्पीशीज। मतलब ये जो दोस्ती थी ना, ये दोस्ती वाली बात नहीं है। अब जैसे एक ग्रुप था, वो ग्रुप टूट के, एक ग्रुप में लेट से पांच दोस्त थे, अब वो पांच दोस्त टूट के अलग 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 सारे दोस्त निकल गए, ठीक है। सो दैट इज डिकम्पोजिशन। तो मान लो अगर हमारे पास एक कंपाउंड था ए बी, तो ए बी Decomposition Reaction के दौरान बना देगा ए प्लस बी। एग्जाम्पल्स देखें, Decomposition Reactions को कैसे पहचानोगे? देखो यहाँ पे कितने सारे एग्जाम्पल्स फिर से दिए हुए हैं। इन एग्जाम्पल्स में क्या हो रहा है, एक चीज टूट के दो या दो से अधिक चीज बन जा रही है। जैसे देखो यहाँ पे एच टू ओ वाटर जो है ये टूट के बन जा रहा है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। एच टू ओ टू या फिर हाइड्रोजन परऑक्साइड जो है ये टूट के बन जा रहा है वाटर और ओ टू, ठीक है। कॉपर का कार्बोनेट सी यू सी ओ थ्री ये टूट के बन जा रहा है कॉपर का ऑक्साइड और सी ओ टू। मतलब एक चीज टूट के मल्टीपल चीजें बन रही है। यहाँ पर अमोनिया टूट के बन रहा है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन का आयोडाइड टूट के दे रहा है नाइट्रोजन और आयोडीन, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ रहा है, मैं इतने एग्जाम्पल्स इसलिए बता रही हूँ ताकि अगर आपको एक गिवन Equation हो और पूछा जाए कि बताओ ये किस तरह का रिएक्शन है, तो उस Equation को देख के या उस रिएक्शन को देख के आपको समझ में आना चाहिए कि ये किस टाइप का रिएक्शन है। तीसरा नंबर है Displacement Reaction का। डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेस करना मतलब किसी कोई आके किसी और की जगह ले लेना, दैट इज Displacement Reaction. मतलब लेट अस से कि एक कंपाउंड है ए बी जो अपना मस्त है, खुश है, ठीक है, ए और बी साथ में है, बड़े खुश हैं। अचानक एक तीसरा बंदा आ गया सी, ठीक है, सी आया, उसने क्या किया, ए बी में से बी को किक मार के भगा दिया और वहां पे खुद उसने अपनी जगह ले ली, तो उसने बना दिया ए सी प्लस बी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, सी की एंट्री से सी ने क्या किया, बी को डिस्प्लेस कर दिया उस कंपाउंड से और उसकी जगह ले ली। तो इस तरह के रिएक्शंस को हम कहते हैं Displacement Reaction, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखेंगे तो और क्लियर होगा। Displacement Reactions के एग्जाम्पल्स देखते हैं, ठीक है। तो लेट अस से पहले एग्जाम्पल की बात करते हैं। H C L plus M G gives M G C L two plus H two. देखो क्या पिक्चर है यहाँ पर। पहले हाइड्रोजन और क्लोरीन साथ में थे एच सी एल में, ठीक है, लेकिन क्या हुआ, पिक्चर में आ गया मैग्नीशियम। मैग्नीशियम ने क्या किया, हाइड्रोजन को उसकी जगह से हटा दिया और उसकी जगह ले ली, और देखो क्लोरीन के साथ खुद आके बैठ गया और बना दिया एम जी सी एल टू, और हाइड्रोजन बेचारा बाहर निकल गया।
समझ में आ रहा है? तो मतलब Equation को देख के ही आप पता कर सकते हो कि कहानी क्या चल रही है, ये किस तरह का रिएक्शन है। दूसरा एग्जाम्पल देखो, H2SO4 plus Fe gives FeSO4 plus H2। Fe बोले तो आयरन। यहाँ देखो क्या हो रहा है, पहले हाइड्रोजन और सल्फेट एकदम साथ साथ खुशी खुशी थे H2SO4 में, लेकिन बीच में आ टपका Fe। Fe ने क्या किया, यहाँ पे हाइड्रोजन की जगह ले ली, हाइड्रोजन को किक मार के भगा दिया, इसीलिए देखो हाइड्रोजन बेचारा अलग हो गया और Fe जो है सल्फेट के साथ बना दिया FeSO4। ठीक है, समझ में आ रही ना कहानी। तीसरा एग्जाम्पल देखेंगे, HNO3 hydrogen nitrate के साथ आराम से खुशी खुशी था, लेकिन पिक्चर में आ गया मैग्नीशियम, हाइड्रोजन को भगाया, उसको डिस्प्लेस किया, उसकी जगह ले ली, बना लिया मैग्नीशियम का नाइट्रेट और हाइड्रोजन बेचारा अलग से निकल गया। हर जगह वही कहानी है, मतलब एक तरह से कह सकते हो ये जितने एग्जाम्पल्स हैं ना उन सब एग्जाम्पल्स में बेचारे हाइड्रोजन की कहानी है, है ना। तो चलो चौथा एग्जाम्पल देखते हैं, zinc plus H C L gives Z N C L two plus H two. क्या हो रहा है यहाँ पे देखो, हाइड्रोजन क्लोरीन साथ में थे, जिंक आया, हाइड्रोजन को भगाया, बना लिया Z N C L two, hydrogen अपना अलग निकल गया। सेम कहानी यहाँ भी है, lead plus H two S O four, lead ने हाइड्रोजन को डिस्प्लेस किया, लेड ने खुद का सल्फेट बना लिया और हाइड्रोजन अलग से निकल गया। ठीक है, तो इन सारे एग्जाम्पल्स से क्या आइडिया लगा कि किस तरह के रिएक्शंस, किस तरह के Equations को देख के हम बता सकते हैं कि वो Displacement Reactions हैं। अब बात करेंगे हम Double Displacement Reaction के बारे में। मतलब यहाँ पर भी डिस्प्लेसमेंट तो हो रहा है बट Double डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। मतलब पहले क्या हो रहा था कि एक कोई बंदा आ रहा था जो आके किसी और को हटा दे रहा था वहां से। अब क्या होगा, एक बंदा आ रहा है, वो एक इस बंदे को हटा रहा है और ये बंदा वापस उस बंदे को भी हटा रहा है, मतलब दोनों तरफ से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। एक एग्जांपल लेते हैं, let us suppose कि एक कोई डांस कंपटीशन है जहां पर पार्टनर्स बने हुए हैं, ठीक है, डांस करने के लिए, ठीक है। तो let us से कि जो पहला डांसिंग कपल है that is A B, A और बी साथ में डांस करेंगे। जो दूसरा डांसिंग कपल है that is C D, C D साथ में डांस करेंगे, ठीक है। तो डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है कि डी आके ए बी कपल में से बी को हटा के उसकी जगह ले लेता है और बना लेता है ए डी, तो डिस्प्लेसमेंट हो गया। बट इस केस में बी भी चुप नहीं बैठता है, बी बोलता है ठीक है कोई बात नहीं, मैं भी जाके डी की जगह ले लेता हूं। तो बी उधर से जाके डी की जगह ले लेता है और बना लेता है सी बी। तो यानी कि यहाँ पे क्या हुआ, डी ने इधर से बी को डिस्प्लेस किया, बी ने उधर से आके डी को डिस्प्लेस किया, तो दोनों तरफ से डिस्प्लेसमेंट हुआ, इसीलिए इसको कहा जाता है Double Displacement Reaction. इनफैक्ट अगर हम केमिस्ट्री के तौर पे बात करें तो Double Displacement Reaction में हम देखते हैं कि जो रिएक्टेंट्स होते हैं उनके बीच में एक्सचेंज ऑफ आयंस होता है, राइट। जैसे यहाँ पे मान लो A B plus C D था, तो ए बी और सी डी दोनों हमारे रिएक्टेंट्स थे, इनके बीच में क्या हुआ, बी और डी एक्सचेंज हो गए, राइट। तो रिएक्टेंट्स के बीच में एक्सचेंज ऑफ आयंस होता है। इनफैक्ट अगर हम Double Displacement Reaction की एग्जांपल्स की बात करें तो एसिड बेस रिएक्शन, जिसे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी कहा जाता है, और प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, ये दो बहुत ही पॉपुलर एग्जांपल्स हैं of Double Displacement Reaction. Precipitation reaction होते क्या है? ऐसे रिएक्शंस जिसमें प्रेसिपिटेट बनता हो। प्रेसिपिटेट मतलब कोई भी ऐसी चीज जो सॉल्यूशन में सॉल्यूबल ना हो, insoluble solid, that is called precipitate. तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन में क्या होता है कि दो सॉल्यूशंस कंबाइन करते हैं to produce an insoluble solid, ठीक है। चूंकि प्रेसिपिटेट बनता है इसीलिए इन रिएक्शंस को कहा जाता है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, ठीक है। तो अगर हमारे पास एक सॉल्यूशन ए है, एक सॉल्यूशन बी है, ये दोनों कंबाइन करके बना देते हैं precipitate C plus solution D, ठीक है। एक रियल लाइफ एग्जांपल लेते हैं। लेट अस सपोज कि हमारे पास सोडियम सल्फेट सॉल्यूशन है और बैरियम क्लोराइड सॉल्यूशन है। जब ये दोनों कंबाइन होते हैं, यानी कि Na2SO4 plus BaCl, ठीक है, तो क्या हो जाता है, तो बन जाता है बेरियम सल्फेट का प्रेसिपिटेट प्लस NaCl, ठीक है। अब इस रिएक्शन को ध्यान से देखो, इस इक्वेशन को ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, दो रिएक्टेंट्स हैं हमारे पास, कौन कौन से, एक तो बैरियम क्लोराइड है और दूसरा सोडियम सल्फेट है, है ना। इनके बीच में क्या हुआ, एक्सचेंज ऑफ आयंस। सोडियम के साथ सल्फेट था, वो सल्फेट चला गया बैरियम के पास, बैरियम के पास क्लोराइड था, वो क्लोराइड चला गया सोडियम के पास, यही तो हुआ, राइट। और ये जो बैरियम सल्फेट है इसका वाइट प्रेसिपिटेट हमें दिखने को मिलता है as a product, and that is why this is a precipitation reaction. तो ये किस तरह का रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि एक्सचेंज ऑफ आयंस हो रहा है इसमें, राइट। सल्फेट ने क्लोराइड की जगह ले ली तो क्लोराइड ने भी सल्फेट की जगह ले ली, है ना। दूसरा टाइप का रिएक्शन होता है एसिड बेस रिएक्शन, जिसके बारे में हमने पहले भी पढ़ा है। जब एक एसिड और एक बेस कंबाइन होते हैं तो वो एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर जाते हैं और इसीलिए इन्हें कहा जाता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। जैसे मान लो एक एसिड लेते हैं HCl और एक बेस लेते हैं NaOH, that is sodium hydroxide, ठीक है। जब ये दोनों कंबाइन करते हैं तो क्या बन जाता है, NaCl यानी कि common salt plus H2O, right. अब देखो इस इक्वेशन को अगर ध्यान से देखो तो Na के साथ OH था, है ना, और H के साथ Cl था, राइट। बट हुआ क्या, ये OH चला गया किसके पास, OH चला गया H के पास और बन गया H2O। Cl चला गया किसके पास, Na के पास और बन गया NaCl। तो मतलब जो आयंस हैं उनके एक्सचेंज हो गए between the reactants, so that is why this is a double displacement reaction. तो चलो बच्चों देखते हैं Double Displacement Reaction का एक एग्जाम्पल। तो यहाँ पर रिएक्शन है AgNO3 और KCl के बीच में, ठीक है। सिल्वर देखो नाइट्रेट के साथ था, हैप्पी हैप्पी, यहाँ पे पोटेशियम क्लोराइन के साथ था, हैप्पी हैप्पी, ठीक है ना। लेकिन क्या हुआ, ये दोनों रिएक्टेंट्स थे, दोनों रिएक्टेंट्स के जो आयंस हैं, इसका आयन था NO3 minus nitrate ion, इसका था क्लोराइड आयन, ये दोनों हो गए एक्सचेंज।
ठीक है। इसीलिए इधर क्या बन गया, Ag के साथ Cl आ गया और पोटेशियम के साथ नाइट्रेट आ गया। तो इसीलिए इस तरह के रिएक्शन को हम कहते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट। यहाँ एक चीज़ और नोटिस करो, यहाँ जो ये सिल्वर क्लोराइड बन रहा है ना, ये इसका प्रेसिपिटेट बन रहा है, इसीलिए ये किस टाइप का रिएक्शन है, ये प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है। Finally the fifth type of chemical reaction is combustion reaction. Combustion किसे कहते हैं? कंबशन को हम अक्सर ही बर्निंग को कंबशन कहते हैं। बेसिकली कंबशन में होता यह है कि जब भी कोई हाइड्रोकार्बन, मतलब कोई भी एक ऐसा कंपाउंड जिसमें हाइड्रोजन और कार्बन दोनों हो, इस तरह के हाइड्रोकार्बन जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो जनरली वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस करते हैं, और इस तरह के रिएक्शन को हम कहते हैं कंबशन रिएक्शन। जैसे कि बर्निंग ऑफ फ्यूल्स, जो फ्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन होते हैं। जब वो बर्न करते हैं, बर्न करते हैं मतलब इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन जब वो रिएक्ट करते हैं तो क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। इसीलिए देखा होगा बर्निंग ऑफ फ्यूल्स, जब व्हीकल्स चलती हैं तो जो गैसेस एमिट होती हैं, राइट, तो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, राइट। तो these are called combustion reactions. तो चलो कुछ कंबशन रिएक्शंस के भी एग्जांपल देखेंगे। तो बच्चों जैसा कि डिस्कस किया था, कंबशन रिएक्शन में होता क्या है, हाइड्रोकार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं। तो सारे एग्जाम्पल्स में देखो मीथेन हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोजन है, कार्बन है। ये देखो आठ कार्बन वाला ऑक्टेन, ये भी कार्बन है, हाइड्रोजन है। यहाँ देखो सी थ्री एच एट, यहाँ देखो ये अल्कोहल है, बट है तो सब हाइड्रो हाइड्रोकार्बन्स। ये सारी चीज़ें सी फोर एच टेन, ये सारे जो हैं कंपाउंड्स ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं। So you see oxygen is common everywhere. Combustion reaction मतलब वहाँ पर वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करेंगे, और जो प्रोडक्ट बनता है उसमें भी हमें कॉमन मिलता है what, CO2 and H2O, CO2 H2O, CO2 H2O, CO2 H2O, CO2 H2O। तो इस तरह से कंबशन रिएक्शन को आइडेंटिफाई करना काफ़ी सिंपल है। एक तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होता है, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर इनका बाई प्रोडक्ट्स होता है। तो ये तो बच्चों हो गए पांच major type of chemical reactions. But ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतने ही Chemical Reactions होते हैं, और भी कई तरह के Chemical Reactions होते हैं, जैसे कि ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शंस, जिन्हें Redox Reactions भी कहा जाता है, जैसे कि फोटोकेमिकल रिएक्शंस, जैसे कि solid state reactions, corrosion reactions, exothermic reactions, endothermic reactions वगैरह वगैरह। हालांकि हम सारों को तो डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, बट कुछ इंपॉर्टेंट वंस को हम जरूर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ डिस्कस करेंगे हम ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शंस, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आगे जाके हायर क्लासेस में भी हम इस तरह के रिएक्शंस के बारे में डिस्कस करेंगे, तो इसलिए जरूरी है कि बेस हमारा मजबूत रहे, है ना। ऑक्सीडेशन रिएक्शन, नाम पे फोकस करो, का मतलब क्या हुआ, ऑक्सीडेशन मतलब जिसमें ऑक्सीजन ऐड होता है, तो गेन ऑफ ऑक्सीजन को हम कहते हैं ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो लॉस ऑफ ऑक्सीजन को क्या कहेंगे, रिडक्शन, वेरी सिंपल, है ना। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हमेशा ऐसे ही याद रखो। ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीडेशन का ऐड, रिडक्शन मतलब ऑक्सीडेशन का, ऑक्सीजन का रिमूवल, ठीक है। अब ऑक्सीडेशन रिडक्शन को हम हाइड्रोजन के टर्म्स में भी डिफाइन कर सकते हैं। तो हाइड्रोजन के टर्म्स में इनकी डेफिनेशन बिल्कुल ऑपोजिट हो जाएगी। मतलब ऑक्सीडेशन क्या होता है? गेन ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि लॉस ऑफ हाइड्रोजन। रिडक्शन क्या होता है? लॉस ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि गेन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, याद रहेगा, सिंपल है। एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे मान लेते हैं हम ये Equation लेते हैं कि copper plus oxygen gives CuO, मतलब कॉपर से कॉपर ऑक्साइड बन रहा है, राइट। तो कॉपर यहाँ पे क्या हो रहा है? कॉपर का ऑक्सीडेशन हो रहा है या रिडक्शन? पहले कॉपर था, अच्छा भला अकेला था, अब कॉपर में कौन आ गया? ओ आ गया, मतलब कॉपर में क्या हो गया? ऑक्सीजन ऐड हो गया। गेन ऑफ ऑक्सीजन को हम क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन, यानी कि यहाँ पे कॉपर इज गेटिंग ऑक्सीडाइज्ड। दूसरा एग्जाम्पल देखो, let us suppose copper oxide यानी कि CuO plus H two gives Cu plus H two O. ये रिएक्शन देखो, इसमें क्या हो रहा है? पहले कॉपर कैसा था? ऑक्सीजन के साथ था, बाद में कॉपर अकेला हो गया, यानी कि कॉपर में से ऑक्सीजन रिमूव हो गया, यानी कि copper is getting reduced. Exactly copper is getting reduced. जब भी कोई एक चीज रिड्यूस होती है तो कोई दूसरी चीज ऑक्सीडाइज जरूर होती है, राइट। क्योंकि अभी यहाँ पे देखो ना, आप लॉजिकली सोचो, कॉपर रिड्यूस हुआ मतलब कॉपर में से ऑक्सीजन हट गया, बट वो ऑक्सीजन हट के जाएगा कहाँ? किसी और के साथ जुड़ा होगा, है ना। तो यहाँ किसके साथ जुड़ा? यहाँ हाइड्रोजन पहले H2 था, अब हाइड्रोजन के साथ H2O आ गया, यानी कि हाइड्रोजन क्या हुआ यहाँ पर? ऑक्सीडाइज हो गया, उसमें ऑक्सीजन ऐड हो गया, राइट। तो इस रिएक्शन में copper is getting reduced and hydrogen is getting oxidised. तो बच्चों इस तरह के रिएक्शंस जहां पर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहे होते हैं उन्हें हम कहते हैं Redox Reaction. रेड मतलब रिडक्शन, ऑक्स मतलब oxidation. So reduction oxidation reactions को शॉर्ट में नाम दे दिया गया है Redox Reaction, ठीक है। तो हम अपने डे टू डे लाइफ से कुछ Redox Reaction की बातें कर सकते हैं, जिसमें से मोस्ट पॉपुलर एग्जाम्पल है rusting of iron. Rusting of iron के दौरान क्या होता है, आयरन को अगर आप खुले में छोड़ दो बहुत टाइम तक तो आयरन किसके साथ रिएक्ट करता है? ऑक्सीजन के साथ, जो एयर में पाया जाता है, वाटर के साथ, राइट। और आयरन के ऊपर एक लेयर बन जाती है रस्ट की। रस्ट बेसिकली क्या है? ऑक्साइड ऑफ आयरन, राइट। तो वैसे हो जाती है रस्टिंग। तो इसके अगर हम Equation को देखें तो हम क्या देखते हैं कि आयरन जो है ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके बना लेता है आयरन का ऑक्साइड। तो ये किस तरह का रिएक्शन है? देखो आयरन के साथ ऑक्सीजन जुड़ जा रहा है तो मतलब इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, राइट। तो ये एक Redox Reaction का एग्जाम्पल है। इनफैक्ट इसी वजह से ताकि आयरन आर्टिकल्स में रस्टिंग ना हो, इस वजह से उसके ऊपर एक पेंट की लेयर बना दी जाती है, ताकि वो जो लेयर है ना, वो लेयर आयरन को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करने से प्रिवेंट करेगा, and that's how rusting can be prevent. एक और एग्जाम्पल लेते हैं Redox Reaction का। कभी नोटिस किया है कि कुछ कुछ सामान जैसे कोई स्नैक्स आइटम हो जो घर पे रखा हो, डब्बे में रखा है, लेकिन मान लो उसको अगर आप महीनों तक उसी डब्बे के अंदर छोड़ दो तो उस खाने में से एक अजीब सी स्मेल आती है, राइट। अगर उस चीज़ में ऑयल था तो उसमें एक अजीब सी गंदी वाली एक ऑयली ऑयली टाइप की स्मेल आती है कई बार। कई बार अगर आप देखो कि कोई चिप्स का पैकेट है जो कि बंद है, बट अगर वो महीनों तक पड़ा हुआ है, महीनों के अगर सालों तक पड़ा हुआ है, तो आप क्या देखोगे उसके अंदर जब आप उस पैकेट को खोलोगे ना तो अंदर एक अजीब सी स्मेल आती है, तो उसके टेस्ट, उसका टेस्ट भी ऑल्टर हो जाता है और उसमें एक स्मेल भी आता है। तो ये किस वजह से होता है? Redox Reaction:Oxidation की वजह से, क्योंकि वो जो भी सब्सटेंसेस होते हैं, in fact that is the reason storage containers आजकल आने लगे हैं कैसे, एयर टाइट, ताकि अंदर जो खाने का सामान है वो एयर के साथ यानी कि वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके you know उसके टेस्ट को या उसके स्मेल को ख़राब ना करे, राइट, तो ताकि वो रिएक्शन ना हो सके, इसीलिए एयर टाइट कंटेनर्स यूज़ किए जाते हैं, करेक्ट। तो इस तरह की जो चीज़ें होती है, ये जो ये जो इस तरह का रिएक्शन है जिससे चीज़ों का स्मेल और उनका टेस्ट ख़राब हो जाता है, इन्हें कहा जाता है रैंसिडिफिकेशन। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि Redox Reaction:Oxidation तो यार हमें हमारे आसपास ही देखने को मिल जाता है। तो बच्चा पार्टी इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं Chemical Reactions and Equations के एंड तक, और मुझे पूरी उम्मीद है कि Chemical Reactions and Equations के कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर, और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट पे ज़रूर लिख के बताना कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। एंड घबराना नहीं है, ये तो बस केमिस्ट्री की शुरुआत है, अभी देखो आगे आगे कितने और धमाकेदार वीडियोज़ हम डालने वाले हैं। सो तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.